Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूँ आकांक्षा। टाइटल देख के आपको पता चल गया होगा कि टॉपिक क्या होने वाला है। तो जी हाँ, आज के वीडियो में हम बात करेंगे डार्क सर्कल के बारे में। डार्क सर्कल क्यों हो जाते हैं, कुछ होम रेमेडीज़ भी शेयर करूँगी जिससे अगर आपको डार्क सर्कल हैं तो आप उनको दूर कर सकते हैं। अब सभी को पता है कि आइज़ के आसपास की जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा थिन होती है, बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है, जिसकी कि एक्स्ट्रा केयर करनी होती है। इसीलिए जो मार्केट में रेगुलर क्रीम्स आती हैं उनमें लिखा होता है कि इस क्रीम को आइज़ के आसपास यूज़ नहीं कीजिए, क्योंकि वहाँ के लिए अलग क्रीम्स होती हैं जो कि हमें यूज़ करनी चाहिए। अगर हम रेगुलर क्रीम आइज़ के आसपास यूज़ करेंगे तो हमें असर नहीं करेगी या फिर कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। डार्क सर्कल एक टाइप का पिगमेंटेशन होता है जो कि एक्सेस मेलानिन के कारण हो जाता है। बहुत सारे रीजंस हैं, जैसे लाइफस्टाइल अच्छी नहीं है और खाना पीना आपका अच्छा नहीं है, dehydration के कारण, sun exposure के कारण, exersion के कारण, बहुत ज़्यादा लैपटॉप मोबाइल पे काम करते हैं, स्ट्रेन के कारण, ये सारे रीजंस हैं जिसके कारण कि डार्क सर्कल हो जाते हैं। अब आइज़ के आसपास की जो स्किन होती है वो पॉइंट फाइव एम एम की होती है, जबकि बाकी जो सारी स्किन होती है वो टू एम एम की होती है। तो आप समझ सकते हो कितनी ज़्यादा थिन होती है और कितनी ज़्यादा डेलिकेट होती है, जो कि एक एज पे ना और ज़्यादा पतली होती जाती है। इसीलिए कुछ लोगों को एक एज पे डार्क सर्कल हो जाते हैं, पफीनेस हो जाती है, आई बैग्स की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। डार्क सर्कल होने का एक बहुत बड़ा रीज़न है sun exposure के कारण। क्या होता है कि हम लोग बाकी सारी स्किन पे तो सनस्क्रीन लगा लेते हैं, पर आइज़ के आसपास की स्किन पे सनस्क्रीन लगाना भूल जाते हैं, जिससे कि सन की जो हार्मफुल रेज होती हैं उससे हमें डार्क सर्कल हो जाते हैं। तो हमेशा याद रखिए, आप जब भी कहीं बाहर जाते हैं या घर पर रहते हैं, सनस्क्रीन अपने आइज़ के आसपास भी लगाना बिल्कुल मत भूलिए, आपको लगाना ही है। कई बार डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो जाती है आई मेकअप से, इसलिए जब भी आप आई मेकअप करते हैं अपने आई के आसपास प्राइमर लगाना बिल्कुल मत भूलिए। पहले प्राइमर लगाइए फिर बाकी का आई मेकअप कीजिए। बहुत ज़्यादा सॉल्ट खाने से भी डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो जाती है। डार्क सर्कल की प्रॉब्लम होना, पफीनेस होना, आई बैग्स होना, ये ये सबसे बड़ा रीज़न है बहुत ज़्यादा सॉल्ट खाने से। इसलिए आपको जो सॉल्ट की क्वांटिटी है वो लिमिटेड होनी चाहिए आपके फूड में, बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। रीज़न है exersion के कारण, बहुत ज़्यादा देर तक लैपटॉप कंप्यूटर पे काम करने से स्ट्रेन हो जाता है। ये सारे रीज़न्स भी हैं जिससे कि डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर आपको जब भी आंखों पे स्ट्रेन लगे तो आप क्या कीजिए, क्यूकम्बर स्लाइस को आइस पर रख लीजिए। क्यूकम्बर स्लाइस एकदम ठंडी होनी चाहिए, वो आप आइस पे रख सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल जाएगा, कुछ ही देर में आपको अच्छा लगने लगेगा। सर्कल की प्रॉब्लम एक बार हो जाए तो बड़ी मुश्किल से जाती है, इसलिए आप कोशिश कीजिए कि इसको होने ही नहीं दें। और जैसे ही आपको आइज़ के आसपास की स्किन लाइट ब्राउन लगती है, आप इसकी एक्स्ट्रा केयर करनी शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर ये आपको एक बार हो गए ना तो फिर आप कितना भी मेकअप कर लो तभी ये हाइड नहीं हो पाते हैं, क्योंकि ये इतने ज़्यादा हो जाते हैं, एकदम काले हो जाते हैं, जो कि दिखने में बहुत ज़्यादा बुरे लगते हैं। मार्केट में बहुत सारी अंडर आई क्रीम्स आती हैं जो कि ठीक ठाक काम करती हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है पर वो काम करती हैं।
पर एक्सपेंसिव होती हैं। और पर अच्छी बात यह है कि उनके साथ एक रोलर भी आता है जिससे आपकी आंखों की मसाज भी हो जाती है और क्रीम भी अप्लाई हो जाती है। तो ऐसे ही कुछ क्रीम्स हैं जैसे कि हिमालय की अंडर आई क्रीम, वाओ की आई क्रीम आती है, फिर सेंट बोटानिका की काफ़ी अच्छी आई क्रीम आती है और प्लम की आती है, बायोटिक की आती है। तो ये सारी जो क्रीम्स हैं, अंडर आई क्रीम्स हैं, काफ़ी अच्छी हैं और काम करती हैं। मैं अपनी बात करूँ तो मैं होम रेमेडीज़ ज़्यादा प्रेफर करती हूँ क्योंकि इनमें खर्चा भी नहीं होता है और काम भी हो जाता है। घर की चीज़ों में आप अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको डार्क सर्कल है तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, जब भी आप फेस वॉश करते हैं ना तो आप अपने आइज़ की स्किन को ऐसे ही मत छोड़िए। जो रेगुलर फेस पे क्रीम लगाते हैं वो भी नहीं लगाइए, पर अगर आप जेल यूज़ कर रहे हैं जैसे कि एलोवेरा जेल, तो एलोवेरा जेल में आप विटामिन ई का कैप्सूल या विटामिन ई ऑयल मिक्स करके आप अपने आइज़ के आसपास मसाज कीजिए। मसाज करने के लिए हमेशा याद रखिए कि इस फिंगर से आप हल्के हाथों से मसाज कीजिए, क्योंकि इस फिंगर से क्या होता है, फोर्स ज़्यादा नहीं पड़ता है, हल्के हाथों से मसाज हो जाती है और आपको बड़ा ही रिलैक्स मिलेगा। दूसरा, आप कुकुम्बर जेल यूज़ कर सकते हैं। कुकुम्बर जेल बहुत अच्छा काम करता है डार्क सर्कल के लिए, पफीनेस के लिए बहुत अच्छा काम करता है। पर कुकुम्बर जेल उतना प्योर होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, नहीं तो काम नहीं करेगा। अच्छी क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे गुड वाइब्स का कुकुम्बर जेल बहुत पसंद है। इसके अलावा अगर आप परचेज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप खीरे को ग्रेट कीजिए, उसके रस को एलोवेरा जेल में मिला लीजिए, तो बन गया आपका कुकुम्बर जेल और आप उसको आंखों के आसपास यूज़ कर सकते हैं। ये जो जेल है आप इसको लगे रहने दीजिए। जब भी आप फेस वॉश करते हैं तो हमेशा अपने आइज़ के आसपास की स्किन को मॉइस्चराइज़ करना है इस जेल से। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, पोटैटो जूस मतलब आलू का रस, खीरे का रस भी आंखों के आसपास लगा सकते हैं। पंद्रह बीस मिनट तक लगे रहने दीजिए और फिर आप अपना फेस वॉश कर लीजिए। रोज़ रोज़ आलू को ग्रेट करो, रस निकालो, बड़ा झंझट वाला काम हो जाता है। तो आप या तो आलू का रस निकाल के उसको आइस क्यूब बना सकते हैं, कुकुम्बर का रस निकाल के आप उसको आइस क्यूब बना लीजिए और आइस क्यूब्स को आप अपनी आइस पे मसाज कीजिए, दस पंद्रह मिनट तक लगे रहने दीजिए और फेस वॉश कर लीजिए। इससे क्या होता है, आपको रोज़ रोज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप पूरे वीक के लिए कुकुम्बर या फिर पोटैटो की स्लाइस बना के अपने आइस पे रब कर सकते हैं। पर ध्यान रहे बहुत तेज़ी से रब नहीं करना है, बड़े हल्के हाथों से, क्योंकि स्किन बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है, तो बड़े हल्के हाथों से आपको मसाज कर लेनी है। इसको भी आप पंद्रह बीस मिनट तक लगे रहने दीजिए और फिर वॉश कर लीजिए। ये बात हो गई दिन की कि दिन में हमें यही यूज़ करना है। अब रात को क्या लगा कर सोएं, तो उसके लिए आप क्या कीजिए, स्वीट आमंड ऑयल ले लीजिए, कैस्टर ऑयल ले लीजिए, इनको मिक्स करके आप अपने आइज़ के आसपास लगा लीजिए, हल्के हाथों से मसाज कीजिए और इसको लगे रहने दीजिए।
अब एक बात याद रखनी है कि ये जो ऑयल्स आप लेते हो आँखों के आसपास लगाने के लिए, वो ऑयल आपकी स्किन पर लगाने वाले होना चाहिए। क्या होता है, बालों के ऑयल अलग आते हैं, खाने वाले ऑयल अलग आते हैं। तो जब भी आप परचेज़ करें तो ध्यान रहे कि उसमें लिखा हो कि ये स्किन पे सूट करते हैं, नहीं तो आपकी आँख पे एलर्जी भी हो सकती है। और मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं, बहुत सारे जगह पढ़ा हुआ है कि अगर आपको डार्क सर्कल है तो आप लेमन यूज़ कर सकते हैं, पर लेमन बहुत ज़्यादा हार्श हो सकता है आपकी अंडर आई एरिया पे, तो आप लेमन बिल्कुल भी यूज़ नहीं कीजिए। इसके साथ ही टोमेटो भी बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है कि आप टोमेटो यूज़ कर सकते हैं, तो टोमेटो भी यूज़ नहीं कीजिए। इन ये दोनों जो लेमन है, टोमेटो है, इनमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, पर ये आइज़ के आसपास लगाने के लिए ठीक नहीं है। बाकी सारी स्किन पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये रेमेडीज़ आप ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इजी है, ज़्यादा कुछ है नहीं करने के लिए। तो ये बिल्कुल आप रेगुलर यूज़ कीजिए। जब दस से पंद्रह दिन तक आप इसको करेंगे रेगुलर, तब आपको रिज़ल्ट मिलने शुरू होंगे। और ये भी डिपेंड करता है कि आपको डार्क सर्कल कितने हैं। अगर बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो थोड़ा टाइम लग सकता है, पर अभी स्टार्टिंग है तो आपके जल्दी ठीक हो भी जाएंगे। इसके अलावा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप पानी पिएँ, अपने बॉडी को हाइड्रेट रखें, जूस लें, फल लें, ग्रीन वेजीज खाएं, खुश रहें, हमेशा पॉजिटिव रहें, जिससे कि ये डार्क सर्कल जैसी प्रॉब्लम आपको हो ही ना पाए। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो अब मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।